हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी। career point पे आप सभी का स्वागत है। मैं अंशुल आज आपके लिए लेकर आया हूँ fundamental rights का पार्ट एट। तो पार्ट एट में हम करने वाले हैं right to freedom के आर्टिकल जो 27 से लेकर के 30 हैं। तो वो आर्टिकल आज हम तीन आर्टिकल इसमें चार आर्टिकल हम कवर करने वाले हैं। तो चलिए, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को हिट कर लीजिए ताकि जो हमारे चैनल से जुड़ी हुई सारी अपडेट्स हैं, जो भी वीडियोज़ हैं, लेक्चर्स हैं, उनकी सबसे पहले अपडेट आपको मिल सके। तो चलिए आज का lecture स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम देखने वाले हैं आर्टिकल 27 के बारे में। इसमें बताया गया है कि freedom from taxation for promotion of a religion, यानी कि कोई भी रिलीजन है, कोई भी धर्म है, उसको प्रमोट करने के लिए जो टैक्सेशन है, यानी टैक्स से क्या है, फ्रीडम मिलेगी ताकि जो उसका रिलीजन है प्रमोशन हो सके। तो ये क्या है, ये एक तरह से सुविधा इसमें दी गई है। तो इसमें फ्रीडम दी गई है, जो टैक्स है, टैक्स वगैरह नहीं लगाया जाएगा किसी भी रिलीजियस रिलीजन को प्रमोट करने के लिए अगर कोई भी पैसा वगैरह आया है तो उसके लिए। तो no person shall be compelled to pay any taxes, तो किसी भी पर्सन को कंपेल नहीं किया जाएगा किसी भी तरह से टैक्स देने के लिए फॉर द प्रमोशन और maintenance of any particular religion और रिलीजियस डिनोमिनेशन। तो किसी भी धर्म के या धार्मिक संप्रदाय के प्रचार या प्रसार के लिए, रख रखाव के लिए, उसके मेंटेनेंस के लिए कोई भी अगर मान लो क्या है, उसको किसी भी पर्सन को अगर मान लो उसकी इनकम आ रही है किसी तरह से या उसको दान वगैरह आ रहा है, तो उसके लिए उसको टैक्सेस पे करने के लिए कंपेल नहीं किया जाएगा, उसको बाध्य नहीं किया जाएगा। नेक्स्ट इसमें क्या कह रहा है, नेक्स्ट इसमें कह रहा है the state should be not spend the public money collected by way of tax for the promotion और maintenance of any particular. यानी कि क्या आपको पता है कि जैसा कि आपको पता है जो हमारा देश है, हमारा राष्ट्र है, हमारा स्टेट है, वो क्या है, एक धर्मनिरपेक्ष देश है। तो धर्मनिरपेक्ष का मतलब क्या हो गया, उसके सामने सभी धर्म बराबर हैं, किसी भी धर्म के लिए पर्टिकुलर एक तरह से वो क्या है प्रमोशन, एक तरह से उसके लिए पक्ष नहीं रख सकता, उसका सभी धर्मों का बराबर पक्ष रखेगा, किसी की बायस नहीं होगा एक धर्म के धर्म के लिए। तो इसी मुद्दे के ऊपर आगे क्या कहा गया है कि मतलब जो पब्लिक मनी है, पब्लिक मनी किस तरह से जो टैक्सेस वगैरह के तरफ से, मतलब जो आम पब्लिक ने, जनता ने जो टैक्स जमा करवा के जो पब्लिक जो स्टेट के पास पैसा जमा करवाया है, उसका प्रयोग वो किसी भी एक पर्टिकुलर धर्म के, यानी कि मान लो वो सिर्फ हिंदू हिंदू धर्म के लिए या फिर किसी मुस्लिम धर्म के लिए, मतलब एक पर्टिकुलर रिलीजन के लिए वो उसका यूज़ नहीं कर सकता उसके प्रमोशन के लिए या मेंटेनेंस के लिए। अगर उसको करना है प्रमोशन और मेंटेनेंस के लिए तो या तो वो सभी के लिए बराबर करेगा, सभी को बराबर अमाउंट वगैरह दी जाएगी, और या फिर किसी को भी नहीं दी जाएगी। तो यह है पर्टिकुलर रीजन के लिए क्या है, वो एक तरह से उसमें भेदभाव नहीं करेगा और एक तरह से उसके ऊपर बायस नहीं होगा। नेक्स्ट इसमें प्रोविज़न कह रहा है कि ये प्रोहिबिट करता है स्टेट को from favouring, patronising and supporting one religion over the other, यानी कि धर्मनिरपेक्ष जो हमारी एक परिभाषा है देश की, उसमें यही बताया गया है कि एक किसी भी एक जो धर्म है उसके पक्ष में, समर्थन में या उसके संरक्षण के लिए, उसको सपोर्ट करने के लिए जो है स्टेट है वो उसको सपोर्ट नहीं करेगा, ना ही उसका क्या तरह से फेवर करेगा, पक्ष करेगा उसका। तो क्या है, ये तरह ये प्रोविज़न हमारा दिया गया है क्योंकि ये हमारा देश क्या है, धर्मनिरपेक्ष देश है।
इसमें नेक्स्ट कह रहा है this means that the taxes can be used for promotion और मेंटेनेंस ऑफ ऑल रिलीजन्स। तो क्या है कि सभी के धर्मों के लिए या तो किसी एक या तो सब किसी के लिए भी यूज ना किए जाए वो टैक्सेस वगैरह का जो जो अमाउंट फंड वगैरह रेज हुए हैं जो टैक्सेस से, या फिर क्या है सभी के लिए क्या है ये उसको किया जाए तो मेंटेनेंस फॉर ऑल रिलीजन, तो सभी रिलीजन के लिए ये किया जा सकता है। This provision prohibits only a levy of a tax and not a fee. तो क्या है कि जो टैक्स है तो कि क्या है जो एक तरह से प्रतिबंध जो टैक्स वगैरह है वो उसके खिलाफ क्या है ये एक तरह से जो आर्टिकल है वो दिया गया है कि भी टैक्स वगैरह के कुछ लगाया नहीं जाएगा किसी भी धर्म के ऊपर, लेकिन फीस वगैरह वो है लगाई जा सकती है, शुल्क लगाने पर इसके ऊपर कोई भी एक तरह से प्रोहिबिशन नहीं है। नेक्स्ट कह रहा है this is because the purpose of a fees is to control secular administration of religious institution and not to promote और मेंटेन रिलीजन। तो क्या है जो एक तरह से टैक्स होता है, टैक्स किस लिए होता है, वो प्रमोशन वगैरह के लिए, मेंटेनेंस के लिए होता है रिलीजन के लिए। और जो फीस होती है, फ़ी होती है, फ़ी क्या किस लिए होती है, जो उसको एडमिनिस्ट्रेशन वगैरह है किसी भी धर्म का, रिलीजियस इंस्टीट्यूशन वगैरह का, किसी भी एक तरह से धार्मिक जो संस्थान है, प्रशासन है, उसको नियंत्रित करने के लिए संस्थानों को जो लगाया जाता है एक तरह से कर, उसको क्या लगाते हैं, उसको फीस कहते हैं। तो ये क्या है, इसका उद्देश्य किसी भी जो फीस है उसका उद्देश्य किसी भी धर्म को प्रमोट करना या मेंटेन करना नहीं होता है, इसलिए जो शुल्क है उसके ऊपर क्या है जो एक तरह, एक तरह से प्रोहिबिशन वगैरह नहीं लगाया गया सरकार के ऊपर शुल्क के मामले में। तो ये कह रहा है इसमें thus a fee can be levied और on pilgrims to provide them some special service और सेफ्टी मेजर्स। तो जैसे कि आपको पता है कि जैसे मान लो हज की यात्रा होगी या फिर जो केदारनाथ की, बद्रीनाथ की, या फिर उस तरह से जो एक तरह से क्या है ये जो सर्विसेज वगैरह होती हैं पिलग्रिम्स के लिए, इनके लिए क्या है सरकार फीस लेती है। तो फीस किस लिए देती है, ताकि उनको स्पेशल सर्विस दी जा सके, उनको सेफ्टी मेजर्स वगैरह उनके किए जा सके, तो इसलिए वो फीस ली जाती है, ना कि किसी एक पर्टिकुलर धर्म के लिए। जैसे किसी मान लो हज की यात्रा में जो फीस ली जाती है वो हज की प्रमोशन के लिए नहीं ली जाती है, मुस्लिम धर्म के प्रमोशन के लिए नहीं ली जाती है, उनको वहाँ पहुँचाना है रजिस्ट्रेशन के लिए या फिर इस तरह से जो सर्विस वगैरह दी जाएगी, सेफ्टी मेजर्स वगैरह किए जाएंगे, उसके लिए वो क्या है फीस वगैरह ली जाती है। नेक्स्ट है आर्टिकल 28। आर्टिकल 28 में क्या कह रहा है, freedom from attending religious instruction. तो रिलीजियस इंस्ट्रक्शन क्या है कि कोई भी रिलीजन है उसके जो भी मान लो इंस्ट्रक्शन वगैरह चल रहे हैं वहाँ पे क्या है कोई भी एक तरह से शैक्षणिक संस्थान में कोई भी धार्मिक निर्देश चल रहा है तो कोई भी मनुष्य, कोई भी बच्चा, कोई भी बड़ा क्या है वो उसके लिए बाध्य नहीं है कि वो उसको इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करना है, उसको नहीं करना है। तो किन किन जगहों पर no religious instruction shall be provided in any education institution wholly maintained out of state fund. तो जो स्टेट फंड से मेंटेन्ड है कोई भी इंस्टीट्यूशन है, वो स्कूल है, कॉलेज है या यूनिवर्सिटी है, कोई भी जगह है मतलब जो पे जिसको कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं से क्या है वोली मेंटेन्ड वो आउट ऑफ स्टेट फंड, यानी कि जो एक तरह से सेंट्रल यूनिवर्सिटी होगी, स्टेट यूनिवर्सिटी, यानी जो सरकारी एक तरह से इंस्टीट्यूशंस हैं उनमें कहीं किसी भी तरह का धार्मिक कोई भी एक पर्टिकुलर धर्म से रिलेटेड निर्देश वगैरह नहीं दिया जाएगा। ये क्या है, ये इसमें आर्टिकल 28 में दिया गया है।
However, this provision shall be not apply to any education institution administered by state but established under any endowment or trust. तो क्या है कि अगर मान लो कोई मेंटेन एडमिनिस्ट्रेट किया जाता है स्टेट के द्वारा, सरकार के द्वारा, लेकिन जो वो एस्टेब्लिश है, मतलब एडमिनिस्ट्रेटेड कौन है, स्टेट है, एडमिनिस्ट्रेशन करता है जो एक तरह से प्रशासन करता है वो स्टेट है, लेकिन जो एस्टेब्लिशमेंट किया गया है उसका वो किसी एंडो एंडोर्समेंट क्या है, एक तरह से क्या है उसके तहत किया गया है, या फिर जो ट्रस्ट है बंदोबस्ती है उसके तहत किया गया है, इसको एस्टेब्लिश किया गया है, तो उसके उसके लिए ये प्रोविज़न लागू नहीं होगा। वहाँ पे किसी पर्टिकुलर रीजन के लिए इंस्ट्रक्शंस दी जा सकती हैं। Requiring imparting of religious instructions in तो क्या है इस, इस तरह के संस्थानों में जो धार्मिक शिक्षा है वो प्रदान करने के लिए एक तरह से आवश्यकता हो सकती है, वहाँ पे क्या है वो प्रदान की जा सकती है, उसके ऊपर कोई प्रोविज़न नहीं लगाया जाएगा। ये सिर्फ वहाँ लगाया जाएगा जहाँ wholly maintained by state out of state fund है, तो उन इंस्टीट्यूशन में ही ये जो प्रोविज़न है वो लागू होगा। आर्टिकल 28 क्या है, distinguishes between four type of education system. तो क्या है, चार तरह के जो एक तरह से शैक्षणिक संस्थान होते हैं, शैक्षणिक संस्थान होते हैं, कौन से कौन से होते हैं, इसमें क्या है जो आर्टिकल 28 है उसने इसको अलग अलग तरह से फोर टाइप्स में डिवाइड किया है। कैसे किया है देख लेते हैं एक बार। पहला क्या है, ए ए पार्ट का होता है institution wholly maintain by state, यानी कि जो पूरी तरह से राज्य के अधीन हो, राज्य के द्वारा मेंटेन किए जाते हों, राज्य के द्वारा ही एस्टेब्लिश किए जाते हैं। तो उस तरह से क्या कहते हैं, जो पूरे तरह से मेंटेनेंस इसका कौन करता है, स्टेट करता है। उसमें जो फंड आएंगे उसको एडमिनिस्ट्रेशन करना है या एस्टेब्लिशमेंट वगैरह करना है, सभी काम किसका है, स्टेट का, तो वो आते हैं ए कैटेगरी में। बी कैटेगरी में कौन से आते हैं, institution administration by the state, मतलब एडमिनिस्ट्रेशन प्रशासन उसके पास है, स्टेट के पास है प्रशासन, लेकिन जो एस्टेब्लिशमेंट वगैरह है वो किसके अंदर है, किसी भी एक तरह से बंदोबस्त के अंदर या फिर ट्रस्ट के अंदर है। सी हो गए बी टाइप के जो एक तरह से इंस्टीट्यूशन हो गए। सी टाइप में कौन से कौन से आते हैं, institution recognise by state. Recognise का मतलब, रिकॉग्नाइज का मतलब क्या हो गया, जो आ, मतलब स्टेट से मान्यता प्राप्त है। जैसे हरियाणा में क्या हो गया, HPSC बोर्ड हो गया, हरियाणा बोर्ड हो गया, तो हरियाणा बोर्ड से जितने भी एक तरह से मान्यता प्राप्त इंस्टीट्यूशन है उन सभी को क्या करेगा, सी कैटेगरी में रखा जाएगा। तो इसी तरह से जो स्टेट से मान्यता प्राप्त है उनको भी सी सी कैटेगरी में, यानी सिर्फ जो सिर्फ स्टेट से मान्यता प्राप्त है, सिर्फ इतना ही है। नेक्स्ट है institution receiving aid from state. तो फोर्थ कैटेगरी में कहते हैं जो राज्य से कुछ ना कुछ सहायता प्राप्त करके, यानी कि एक तरह से वो वहाँ से कुछ फंड वगैरह प्राप्त करके अपने जो इंस्टीट्यूशन है वो चला रहे हैं, उनको डी कैटेगरी में इसको रखा जाएगा। तो इन कैटेगरीज के लिए क्या क्या रिस्ट्रिक्शंस, क्या क्या प्रोहिबिशन लगाए गए हैं को देख लेते हैं। जो ए कैटेगरी के इंस्टीट्यूशन है यानी कि वोली मेंटेन बाय स्टेट है, उनके लिए क्या है, रिलीजियस इंस्ट्रक्शन है वो कम्प्लीटली प्रोहिबिटेड है, यानी कि कोई भी धार्मिक निर्देश उन स्कूलों में, उन इंस्टीट्यूशन में, उन संस्थानों में नहीं दिया जा सकता। जो बी कैटेगरी के इंस्टीट्यूशन है यानी कि जो स्टेट के द्वारा एडमिनिस्ट्रेशन किए जाते हैं लेकिन एस्टेब्लिश किए जाते हैं किसी ट्रस्ट वगैरह के अंडर, तो उनको रिलीजियस इंस्टीट्यूशन उनमें परमिट की गई है, उनमें वहाँ पर जो धार्मिक निर्देश है उनकी अनुमति है, वो धार्मिक निर्देश वहाँ पर दिए जा सकते हैं। जो सी और डी है, सी और डी यानी कि जो मान्यता प्राप्त है सरकार के द्वारा या फिर उनसे कुछ फंड वगैरह ले रहे हैं वहाँ उसके उससे उसके बल पर जो चल रहे हैं, तो religious instruction is permitted on a voluntary basis, तो उनके ऊपर वॉलंटरी बेसिस है, उनकी मर्जी है, वो करना चाहें तो करें, ना करना चाहें तो ना करें, कोई भी प्रोहिबिशन उसके ऊपर कोई भी रोक रोका उसमें क्या है मतलब से एक तरह से रिस्ट्रिक्शंस नहीं लगी है। ये सिर्फ ए के लिए रिस्ट्रिक्शंस है जिसमें क्या है जो पूरी तरह से स्टेट के द्वारा मेंटेन की गई है। तो चलिए नेक्स्ट के ऊपर बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आर्टिकल नंबर 29 और 30 के बारे में देख लेते हैं। इसमें किसके बारे में बताया, कल्चरल एंड एजुकेशन राइट। अभी तक हम पढ़ रहे थे जो राइट टू एक तरह से फ्रीडम, जो रिलीजन है, फ्रीडम ऑफ रिलीजन है, उसके बारे में हम पढ़ रहे थे 28 आर्टिकल तक। अब हम पढ़ने वाले हैं जो एक तरह से एजुकेशनल है या कल्चरल राइट्स जो जो मिले हुए हैं उनके बारे में हम पढ़ेंगे। तो आर्टिकल 29 पहले क्या कह रहा है, protection of interest of minorities. तो ये अगर आपको कहीं भी माइनॉरिटी के बारे में अगर कुछ पूछ रहा जाए कि उसके उनके बारे में कहाँ बताया गया है, तो उसको बताया गया है आर्टिकल 29 के अंदर। तो चलिए देख लेते हैं इसमें क्या कह रहा है कि article 29 provides that any section of the citizens residing in any part of India, यानी कि कोई भी सिटीजन का सेक्शन, सेक्शन यानी कि एक तरह से क्या है भाग जो हिस्सा है, भाई कुछ सिटीजन्स मान लो एक एरिया में रहते हैं पूरे इंडिया में कहीं भी, जिसकी डिस्टिंक्ट लैंग्वेज है, यानी कि जो वहाँ के मान लो एरिया है तो वहाँ के एरिया के हिसाब से अगर उसकी लैंग्वेज अलग है, पूरे एरिया में सबसे अलग है उसकी लैंग्वेज, स्क्रिप्ट है उसकी अलग, या फिर उसका कल्चर है, खुद का कल्चर है, shall be having the right to conserve the same. तो सभी जितने भी सिटीजन हैं, जितने भी कैटेगरी, जितने भी कहते हैं एक तरह से आपकी डिस्टिंक्टिंग लैंग्वेज, स्क्रिप्ट या कल्चर के क्या है एक तरह से ट्राइब्स हैं, माइनॉरिटीज मतलब ट्राइब्स हैं, सेक्शंस हैं, उन सभी को क्या है एक तरह से इसमें प्रोवाइड की गई है एक तरह से, ताकि वो राइट प्रोवाइड किया गया है उनको अपने कंजर्व कर सकते हैं, अपने अपने संस्कृति को, अपने उसको स्क्रिप्ट को, अपने लैंग्वेज को वो अपने बचा करके संरक्षण के लिए क्या है अपने कदम उठा सकते हैं। तो इसकी चीज़ को उनको फ्रीडम मिली हुई है। इसमें क्या किया मिला हुआ है देख लेते हैं एक बार। No citizen shall be denied admission into any educational institution maintained by state or receiving aid out of state fund on the grounds only of। तो क्या कह रहा है इसमें कोई भी सिटीजन है, कोई भी मतलब नागरिक है भारत का, उसको किसी भी मतलब एडमिशन देने से मना नहीं किया जाएगा। कहाँ पे कोई भी एजुकेशन संस्थान है, कोई भी एक तरह से शैक्षणिक संस्थान है जो मेंटेन्ड बाय स्टेट यानी कि स्टेट के द्वारा मेंटेन किया जाता है, या फिर क्या है स्टेट फंड के से क्या ले रहा है वो एड ले रहा है यानी कि सहायता, उसे स्टेट फंड से सहायता मिल रही है। किन किस किस ग्राउंड पे उसको एक तरह से क्या है डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जा सकता, उसको एडमिशन एडमिशन से मना नहीं किया जा सकता, रिलीजन के बेस पर, रेस के बेस पर, कास्ट के बेस पर, या फिर लैंग्वेज के बेस पर। तो ये चार बेसिस हैं, इन चार बेस पर क्या है उनको उसके साथ रिस्ट्रिक्शन नहीं किया जा सकता, उसको जो एडमिशन है यानी कि उसको एडमिशन से मना नहीं किया जा सकता। तो ये सब इसमें दिया गया है। तो ये चार कैटेगरी, इन सिर्फ चार इन कैटेगरी पे, तो only of religion, race, caste और लैंग्वेज, तो इन सब पे इनका उसको क्या है वंचित नहीं रखा जा सकता एडमिशन के प्रक्रिया से, तो उसको वहाँ पे एडमिशन देना पड़ेगा अगर इन में से कोई एक कैटेगरी में वो बिलोंग करता है तो। लेकिन अगर इससे कोई और मान लो रीज़न है उसको एडमिशन ना देने का, तो वो वैलिड हो सकता है, वो एक तरह से जायज़ हो सकता है।
Article 29 grants protection to both religious minority as well as linguistic minority. तो जो आर्टिकल 29 है वो एक तरह से रिलीजियस माइनॉरिटी यानी कि जैसे कि हिंदुस्तान में कौन है रिलीजियस माइनॉरिटी, जो हिंद मुस्लिम है, सिख हैं, ईसाई हैं, ये एक तरह से क्या है, ये हैं जो रिलीजियस माइनॉरिटी है। और लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी का मतलब क्या होगा, मान लो एक एरिया है, एक डिस्ट्रिक्ट है, उसमें दो धर्म, दो धर्म, दो लैंग्वेज के पीपल रहते हैं। एक मान लो हिंदी बोलने वाले हैं, एक पंजाबी बोलने वाले हैं। तो अगर मान लो हिंदी बोलने वाले उस एरिया में बहुत कम है, बहुत ही कम यानी कि माइनॉरिटी में आते हैं, तो उनको क्या कहेगा, उनको लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी कहा जाएगा। और उनको प्रोटेक्शन के, उनकी जो एक तरह से राइट्स हैं उनको प्रोटेक्शन के लिए आर्टिकल 29 उसको क्या देगा, एक तरह से राइट उनको अधिकार उसको देगा। तो वो अपनी लैंग्वेज को क्या कर सकते, क्या कर सकते हैं, प्रोटेक्ट कर सकते हैं, बचा कर रख सकते हैं। However, the Supreme Court held that uh, the scope of this article is not necessarily restricted to minorities only, as it is commonly assured to be. तो क्या है कि इसका सुप्रीम कोर्ट ने इसमें कहा क्या, क्या कहा था कि भी ये सिर्फ माइनॉरिटीज़ के लिए वैलिड नहीं है, इसमें जो मेजोरिटीज़ हैं वो भी क्या है अपने से, जो एक तरह से लिंग्विस्टिक है या फिर एक तरह से रिलीजियस मेजोरिटीज़ हैं वो भी अपने कल्चर को, अपनी आर्ट को, अपनी लैंग्वेज को बचाने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। अपने एक तरह से कोई भी एजुकेशन इंस्टीट्यूशन वगैरह लगा दिया या फिर कुछ भी एक तरह से अपनी तरफ से जो प्रयास कर सकते हैं प्रमोशन के लिए, अपनी लैंग्वेज को, अपने कल्चर को प्रमोट करने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। तो इसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि ये सिर्फ माइनॉरिटीज़ के लिए ही क्या है, ये रिस्ट्रिक्टेड नहीं है माइनॉरिटीज़ तक ही, ये सभी के लिए क्या है कॉमन एक तरह से एश्योरेंस है सभी नागरिकों के लिए, पूरे जितने भी सिटीजन हैं इंडिया के सभी के लिए। This is because of the use of the words section of citizens in the article that includes minorities as well as majority. तो क्या है जो सेक्शन ऑफ सिटीजन्स हमने पढ़ा था पिछले आर्टिकल में, तो उसमें क्या कहा गया था, जैसे पिछले पेज पे हमने पढ़ा था कि जो मतलब क्या है आर्टिकल टू नाइन क्या है, एनी सेक्शन ऑफ सिटीजन, तो क्या है पूरे किसी भी सेक्शन, किसी भी सेक्शन में क्या आ गए, जो मेजोरिटी है वो भी आ गई और माइनॉरिटी है वो भी आ गई, तो सभी क्या है, सभी के लिए क्या है ये लॉ है, ये वैलिड है, ये एक तरह से आर्टिकल है, इसमें राइट्स वगैरह सभी के लिए दिए गए हैं, सभी अपने कल्चर को, लैंग्वेज को, स्क्रिप्ट को बचाने के लिए प्रयास कर सकते हैं, उसको प्रमोशन के लिए प्रयास कर सकते हैं। नेक्स्ट इसमें कह रहा है, नेक्स्ट इसमें जो आर्टिकल 30 है उसके बारे में बताया गया है, right of minorities to establish and administration administer education institution, यानी कोई भी शैक्षणिक संस्थान को एडमिनिस्ट्रेशन कर सकता है, उसका प्रशास-, प्रशासनिक कर सकता है और क्या कर सकता है, उसको एक तरह से एस्टेब्लिशमेंट भी किया जा सकता है। तो ये क्या है, ये माइनॉरिटीज़ के लिए राइट दिया गया है आर्टिकल 30 में। तो आर्टिकल 30 कौन से कौन से जो माइनॉरिटीज़ को राइट्स वगैरह देता है उसके बारे में देख लेते हैं। वो रिलीजियस राइट्स भी हो सकते हैं और लिंग्विस्टिक राइट्स भी हो सकते हैं, यानी एक तरह से धार्मिक है या फिर भाषाई आधार पर भी क्या है जो ये राइट्स हैं, अधिकार हैं, वो हो सकते हैं। तो पहला क्या दे रखा है इसमें, all minorities shall have the right to establish and administration education institution of their choice. तो वो क्या है, अपनी मर्जी से, अपनी मर्जी के, अपनी पसंद के जो शैक्षणिक संस्थान है उनकी स्थापना कर सकते हैं और उनका प्रशासन का अधिकार क्या है उनको मिलेगा। और क्या है उनको जो माइनॉरिटीज़ हैं वो अपनी मर्जी से मतलब कोई भी स्कूल कॉलेज है वो बना सकते हैं, उसको चला सकते हैं और उसका प्रमोशन वगैरह भी कर सकते हैं।
नेक्स्ट है compensation amount fixed by the state for the compulsory acquisition of property of minority education institution shall not be restrict abrogate the right guarantee to them. तो क्या है कि जो एक तरह से कंपनसेशन होगी प्रोवाइड की जाएगी स्टेट के द्वारा, ताकि जो कंपलसरी एक तरह से एक्विजिशन होगा उनकी प्रॉपर्टी का, जो एक तरह से अधिग्रहण होगा उसके अनिवार्य अनिवार्य अधिग्रहण होगा जो उसकी प्रॉपर्टी का, तो उसके लिए क्या है जो कंपनसेशन की अमाउंट फिक्स की गई है वो क्या है, वो माइनॉरिटी एजुकेशन इंस्टीट्यूशन के लिए क्या है रेस्ट्रिक्शन नहीं होगी, उसके ऊपर रेस्ट्रिक्शन वगैरह कोई नहीं लगाएगी, और जो उनको गारंटीड दिए गए हैं राइट्स उनको दिए गए हैं उनको भी क्या है वो एब्रोगेट नहीं करेगी, उनको रेस्ट्रिक्ट नहीं करेगी। तो ये क्या है उनको निरस्त नहीं करेगी, प्रतिबंधित नहीं करेगी। जो भी हमारी जो कंपलसरी एक्विजिशन की जो क्या है जो कंपनसेशन अमाउंट है वो फिक्स की गई है, तो उसके बारे में जो माइनॉरिटी माइनॉरिटी के लिए क्या किया गया है ताकि उनको जो गारंटीड दिए गए हैं राइट्स में, ताकि वो एजुकेशन इंस्टीट्यूशन एस्टेब्लिश कर सकते हैं और एडमिशन कर सकते हैं, उसके ऊपर कोई भी रेस्ट्रिक्शंस या एब्रोगेशन नहीं लगा सकते सरकार। नेक्स्ट इसमें क्या कह रहा है कि इसमें कह रहा है कि जो इन ग्रांटेड एड, तो अगर मान लो सहायता प्राप्त करनी है, देनी है सरकार को, तो state shall not discriminate against any education institution manage by minority. तो क्या है कोई भी अगर माइनॉरिटी के द्वारा एस्टेब्लिश किया गया है एजुकेशन इंस्टीट्यूशन, तो उसके ऊपर मान लो जो ग्रांट वगैरह देनी है, जो एक तरह से सहायता देनी है, फंड देने हैं, स्टेट क्या करेगा उसमें डिस्क्रिमिनेशन वगैरह नहीं करेगा माइनॉरिटी के साथ, तो इसको सबको क्या है बराबरी का एक तरह से एड वगैरह दी जाएगी। Right under Article 30 also includes the right of minority to impart education to its children its own language. तो क्या है कि आर्टिकल 30 में क्या कहा गया है कि मतलब जो माइनॉरिटीज़ हैं उनको ये भी राइट मिला हुआ है कि वो जो एजुकेशन है अपने बच्चों को, अपने जो एक तरह से आने वाली जनरेशन को अपनी ही लैंग्वेज में क्या है, अपनी लैंग्वेज में जो एजुकेशन है वो प्रोवाइड कर सकते हैं। तो ये आर्टिकल जो थर्टी है इसमें भी ये, ये भी राइट उनको दिया गया है। नेक्स्ट कह रहा है कि इसमें the protection under article thirty is confined only to minority. तो क्या है इसमें जो आर्टिकल ट्वेंटी नाइन था हमने देखा था कि उसमें जो अपने कल्चर को बचाने के लिए, लैंग्वेज को, स्क्रिप्ट को बचाने के लिए जो एक तरह से राइट्स वगैरह दिए गए थे, तो वो सभी एक तरह से सिटीजन्स के लिए थे, चाहे वो माइनॉरिटी में आए हो, जो कोई भी या कोई भी सेक्शन है जो वो माइनॉरिटी है या मेजोरिटी में है, तो सभी को दिए गए थे। लेकिन जो आर्टिकल थर्टी है वो सिर्फ कन्फाइंड है, मतलब माइनॉरिटी तक ही सीमित है। इसमें जो माइनॉरिटी की लिंग्विस्टिक है या फिर रिलीजियस बेसिस पर जो माइनॉरिटीज़ हैं उनके लिए ही ये जो राइट है वो दिया गया है, प्रोटेक्शन उनको, लैंग्वेज को, कल्चर को, और वो एस्टेब्लिशमेंट कर सकते हैं अपने एजुकेशन इंस्टीट्यूशन को। तो इसमें थर्टी में सिर्फ माइनॉरिटी की बात की गई है, आर्टिकल ट्वेंटी नाइन में क्या है दोनों की बात की गई थी, मेजोरिटी प्लस माइनॉरिटी दोनों के लिए। तो ये किसी भी सेक्शन के लिए क्या है एक्सटेंड नहीं होता है, सिर्फ माइनॉरिटी तक ही सीमित है। The term minority has not been defined anywhere in constitution. तो माइनॉरिटी का क्या है डेफिनेशन नहीं दी गई है कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं भी। तो इसमें माइनॉरिटी की हमें डेफिनेशन पता है। माइनॉरिटी में क्या होता है कि माइनॉरिटी में होता है कि हमें जो भी मतलब कम है, जिनकी अमाउंट कम है, यानी कि मान लो सौ बंदे किसी एरिया में रहते, तो अगर वहाँ पे मान लो नब्बे परसेंट जो लोग हैं वो हिंदू हैं और दस परसेंट लोग मुस्लिम हैं, तो इस तरह से जो जिनकी अमाउंट ज़्यादा होती है, जिनकी पॉपुलेशन ज़्यादा होती है, उनको मेजोरिटी कहा जाता है, और जिनकी पॉपुलेशन कम होती है उनको माइनॉरिटी कहा जाता है। तो ये डेफिनेशन वैसे तो इंडिया कॉन्स्टिट्यूशन में दी नहीं गई है, लेकिन हमें वैसे भी पता है, हमें क्या है उसके बारे में पता है कि जो नॉर्मल बात है एक तरह से, इसमें कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है कि सभी को पता है कि माइनॉरिटी क्या होते हैं, जो कम पॉपुलेशन हो जिनकी, कम अमाउंट हो जिनकी। तो minority education institution are three type. तो माइनॉरिटी के जो एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है, शैक्षणिक संस्थान है, वो तीन प्रकार के होते हैं। कैसे होते हैं? Institution that seek recognition as well as aid from state. जो क्या है कि जो स्टेट से, जो राज्य से क्या है सहायता प्राप्त करते हैं और उसके साथ साथ मान्यता भी प्राप्त करते हैं। तो किसी भी तरह की जो फंड वगैरह है या फिर जो मान्यता है, रिकॉग्निशन है, वो भी स्टेट से प्राप्त करते हैं। सेकंड आगे institution that seek only recognition from state and not aid. तो क्या है जो संस्थान मतलब वहाँ से क्या है जो स्टेट से रिकॉग्निशन यानी कि एक तरह से मान्यता ही जिनको प्राप्त है, लेकिन स्टेट से वहाँ पे उनको फंड वगैरह कोई एड कोई सहायता प्राप्त नहीं है। तीसरा क्या है जो neither recognition nor aid from the state. तो क्या है कि जिनको ना तो मान्यता प्राप्त है, जो एक तरह से संस्थान है जिनको राज्य से ना तो मान्यता प्राप्त है और ना ही सहायता उनको प्राप्त है और ना ही वो चाहते हैं सहायता, तो ये कैटेगरी सी होगी। तो यानी कि ए कैटेगरी में क्या है जो एड और रिकॉग्निशन दोनों स्टेट से मिलती है जिनको, बी कैटेगरी में क्या है जिनसे सिर्फ रिकॉग्निशन मिलती है तो एड नहीं मिलती है, और तीसरी क्या है जिसमें रिकॉग्निशन और एड दोनों ही वो उनको नहीं मिलती है, वो सी कैटेगरी में आते हैं। Next, institutions of first and second type are subject to uh, regulatory power of state with regard to syllabus prescription, academic standards, discipline, sanitization, uh, employment of teaching staff and so on. तो क्या है कि जो ए और बी कैटेगरी के यानी फर्स्ट और सेकंड जो टाइप के इंस्टीट्यूशन है जिसमें एक तरह से रिकॉग्निशन प्राप्त है एक में, और एक में क्या है रिकॉग्निशन के साथ साथ एड भी प्राप्त है। तो ये दो इंस्टीट्यूशन में क्या है स्टेट क्या कर सकता है जो रेगुलेट वगैरह कर सकता है, किस तरह से रेगुलेट कर सकता है, वो सिलेबस का क्या क्या होगा या फिर एकेडमिक जो स्टैंडर्ड वगैरह क्या होंगे, डिसिप्लिन कैसे रखा जाएगा उस उसमें इंस्टीट्यूशन में, सैनिटाइजेशन कैसे होगी, सैनिटेशन जो एम्प्लॉयमेंट होगा टीचिंग स्टाफ का वो कैसे रखा जाएगा। तो ये सब क्या है स्टेट उसमें कंट्रोल वगैरह अपनी पावर का यूज़ करके स्टेट कर सकता है। लेकिन जो तीसरे टाइप के जिसमें ना रिकॉग्निशन प्राप्त है और ना ही क्या प्राप्त है ना ही एड प्राप्त है, तो उन तरह के इंस्टीट्यूशन में स्टेट का कोई कंट्रोल नहीं होगा। The institution of third type are free to administer their affairs but subject to operation of general laws like contract law, labor law. तो जो कॉन्ट्रैक्ट लॉ हो गए, लेबर लॉ हो गए, tax law, industries law, economic regulation हो गई, ये इस तरह के जो रूल वगैरह रेगुलेशन है वो उनके ऊपर एप्लीकेबल होंगे, नहीं कि जैसे कि लेकिन जो फर्स्ट और सेकंड में थे जैसे कि वो डिसिप्लिन वगैरह के ऊपर एकेडमिक जो सिलेबस हो गया, एकेडमिक स्टैंडर्ड हो गए, एम्प्लॉयमेंट हो गया, टीचिंग स्टाफ, तो इस तरह से कोई कंट्रोल नहीं होगा स्टेट का। वो सिर्फ क्या है जो लॉ वगैरह है, टैक्स लॉ हो गए, लेबर लॉ हो गए, कॉन्ट्रैक्ट लॉ हो गए, तो इस तरह से वो लॉ है सिर्फ वो ही उनके ऊपर एप्लीकेबल होंगे। तो फ्रेंड्स आज के लेक्चर में इतना ही। कल हम देखने वाले हैं आर्टिकल दो थर्टी टू के बाद के वाले देखने वाले हैं। तो हम पार्ट नाइन लेकर आ रहे हैं मंडे को। तो मंडे को अगर मंडे या ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है ट्यूसडे तो, तो हम आपको बोर्ड पे क्लासेस हम आपकी लेकर आ रहे हैं। तो हमारे लेक्चर पर, हमारे चैनल पर आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने अभी तक नहीं किया है, और बेल आइकन को हिट कर लीजिए ताकि हमारे चैनल से जुड़ी सारी जो अपडेट्स हैं वो आपको समय समय पर मिलती रहें। और इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you, thank you very much.